नवसकार दोस्तों उत्तर प्रदेश फ्लिस कॉंस्टेबल बरती 2023 के लिए एड्मिट कार्ड जारी हो चुके हैं आप एड्मिट कार्ड किस प्रकार से डाउनलोड कर सकते हो आपको बताएंगे यदि आपने अभी तक सरकारी रिजल्ट एकजाम को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करें क्योंकि सरकारी रिजल्ट एकजाम देता है यूटीब पर सबसे तेज और सबसे सटिक सभी सरकारी नोकरियों से समंदित अप्डेट देखे दोस्तों उत्तरप्रदिस Constable बरती 2023 के लिए admit card जारिक हो चुके हैं देखे दोस्तों admit card डाउनलोड करने के लिए आपको दो तरीके बताएंगे पहला तरीका है simply आपको Google पर जाना है यहाँ पर आपको सर्च करना है UPPRPB यह सर्च करने के बाद में आपके सामने कुछ इस प्रकार से page open होगा यहाँ पर आपको सबसे उपर link दिखाई देगी officially जिस पर आपको click करना है click करने के बाद में आपके सामने कुछ इस प्रकार से page open होगा अब यहाँ पर आपको दिखाई देगा एक line latest notice इस पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है इसे आप mobile या PC दोनों में open कर सकते हो यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस प्रकार से page open होगा अब यहाँ पर आपको दिखाई देगा admit card का option यदि आपके पास registration number नहीं है या भूल गए हो तो आप यहाँ से forget registration भी कर सकते हो लेकिन अभी फिलाल आपको admit card डाउनलोड करना है तो admit card भी क्लिक करना है क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस परकार से page open हो जाएगा अब यहाँ पर आप दो प्रकार से admit card डाउनलोड कर सकती हो यहाँ पर registration number और date of birth लगाकर यहाँ आपको login कर लेना है या फिर आपको यहाँ पर roll number लगाकि और फिर केपचा लगाकि फिर login कर लेना है यहाँ पर registration number और roll number दो प्रकार की option है यहाँ पर आपको date of birth लगानी है और केपचा लगाना है और login कर लेना है इस प्रकार से आप उत्रपदेश कॉंस्तोबल बरती प्रिक्सा 2023-24 के लिए admit card डाउनलूट कर सकते हो दोस्तो इस से समंदित कोई भी update होगी तो 40 सेकिंड बे आपको मिल जाएगी इसलिए सरकारी डिजाट एक्जाम को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन को ओल पर क्लिक करना बिलकूर ना भूले